नमस्कार दोस्तू टेक्निकल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को अभी लाल बटन दबा कर सब्सक्राइब जरू कर ले आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे करके एक एक सोचबीस पिंटर का इस्टोलेशन कैसे किया जाता है यह हमारे पास एक सब्सक्राइब आपको करके बताएंगे तो चले दोस्तों शुरू करते हैं तो आप आप मारी इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्त दुरूर देगे ताकि आपको अच्छी त्रीके से सम कि बिल्कुल इज़ी आराम से निकालना है यह मैं इसको बाहर निकाल देता हूँ कि यह मैंने इससे तेली पॉली तीज से बाहर निकाल देता हूँ जहां पर भी टेपिंग लगी भी है उसको हटानी है और यहां पर आप देख सकते हो इसका टॉनर काट्रेस लगावा है अंदर जो इस पर यह स्पोर्टिंग लगी है इसको हटानी है और हलका उपर करके जो अंदर टॉनर काट्रेस के अंदर सपोर्टिंग लगी है उसको भी हटानी है तो मैं इनको भी हटा देता हूँ और एक बार इसकी कार्टरिज बाहर निकाल देता हूं और इसके उपर जो भी लोक लगे हुए उसको मैं एक बार रिमो कर देता हूं और इसको मैं खीच के बाहर निकाल देता हूं और एक बार वापस कार्टरिज मैं अंदर लगा देता हूं और यह इसकी power cable है और यह इसकी USB cable है तो इसमें एक बार computer से connect करेंगे और मैं इसे own करता हूं और यह इसकी CD है जो installation करने के काम आती है तो मैं CD से computer में installation करता हूं यह मैंने अंदर डाल दी है और यह paper tray है और यह CD open करके मैं इसका installation चालू कर देता हूं कि यहां पर आप देख रहे होंगे यह installation हो रहा है कि स्टेब वाइस्टेब आपको देख सकते आप कि यहां पर डिस्कनेक्ट केबल करने के लिए बोल रहा है मैं एक बार केबल हटा के फिर वापस लगा देता हूं और यहां नेक्स्ट कर देता हूं मैं इस्टोलेशन प्रोसिसिंग चालू है और यहां पर देखिए कि केबल कर देते हैं यह भी कुछ दिक्राओंगा के कनेक्ट बता रहा है और यह इसका इंस्टोलेशन सक्सेस्पूल कंप्लेट हो गया है और कोई भी एक टेस्ट पेज़ देखेंगे डेमो पेज़ यहां पर देख सकते हो तो मैं इसको नेक्स्ट करूंगा और यह प्रिंट अब देख सकता हो यह प्रिंट अंजर ले लिया इसने प्रिंटर ने और यह प्रिंटर हमारा कंप्लीट है इस्टोलेशन पूरा ओके है मस्कर जैहीन दोस्तूं कर दोस्तूं